राजस्थान पुलिस ने लॉरेंस बिश्नोई गैंग के दो शूटरों को हिरासत में लिया है, जिसमें एक का नाम बताया जाता है गैंगस्टर जतिन और दूसरे का नाम बताया जाता है सतीश मेघवाल है। दोस्तों आज के इस वीडियो में आपको हम बताएंगे आखिरकार ये दोनों सन की गैंगस्टर जो कि किस तरीके से लॉरेंस बिश्नोई गैंग से जुड़ा और उसके बाद किस तरीके से इन लोगों ने राजस्थान की सीकर में गैंगस्टर राजू ठेहट को दिन दहाड़े गोलियों से छल्ली कर दिया। तो दोस्तों राजस्थान पुलिस ने जिस तरीके से दोनों गैंगस्टरों के माता पिता से बयान लिया, उन बयान को जानने के बाद आप अवश्य कहोगे कि भाई इन लोगों ने जो करा तो क्या करा और आखिरकार इन लोगों को ऐसा करना चाहिए या फिर नहीं करना चाहिए। तो दोस्तों सबसे पहले आपको बताते हैं आखिरकार गैंगस्टर जतिन और गैंगस्टर सतीश मेघवाल को किस तरीके से राजस्थान पुलिस ने हिरासत में लिया था। बताया जाता है गैंगस्टर जतिन और गैंगस्टर सतीश मेघवाल जो कि राजस्थान का रहने वाला है और दोनों के बारे में बताया जाता है वो दोनों जो कि बहुत कम समय में बहुत ज़्यादा अमीर होना चाहता था और काफ़ी अमीरियत को हासिल करने के लिए दोनों ने राजस्थान छोड़ करके दिल्ली में अपना कदम रखा। और बताया जाता है दोनों कमाने के लिए जो कि दिल्ली जाता है। दिल्ली शहर जाने के बाद दोनों जो कि मात्र 10 से 12 हज़ार रुपये ही कमा पाता है। अब गैंगस्टर जतिन और गैंगस्टर सतीश मेघवाल के दिमाग में यह आता है कि भाई ये 10-12 हज़ार रुपया से तो कुछ होने जाने वाला है नहीं, इसीलिए दोनों के बारे में बताया जाता है दोनों का मुलाकात जो कि लॉरेंस बिश्नोई का एक गैंगस्टर से होता है और लॉरेंस बिश्नोई गैंग के गैंगस्टर से मिलने के बाद गैंगस्टर जतिन और गैंगस्टर सतीश मेघवाल जो कि उस गैंग के लिए काम करने का कोशिश शुरू कर देता है। अब बाद में होता यह है कि दोनों का जो कि मुलाकात और भी बड़े बड़े गैंगस्टरों से होना शुरू हो जाता है और बाद में गैंगस्टर जतिन और गैंगस्टर सतीश मेघवाल जो कि लॉरेंस बिश्नोई गैंग में ज्वाइन हो जाता है। अब दोस्तों ज्वाइन होने के बाद बात ऐसा होता है कि साल 2022 में दोनों को जिम्मेदारी मिलता है कि तुम्हें राजस्थान के सीकर का मशहूर गैंगस्टर राजू ठेहट को गोलियों से छल्ली कर देना है। तो बाद में गैंगस्टर सतीश मेघवाल और गैंगस्टर जतिन उर्फ जोनी दोनों पहुंचता है राजस्थान के सीकर और राजस्थान के सीकर में पहुंचने के बाद दोनों जो कि गैंगस्टर राजू ठेहट को दिन दहाड़े गोलियों से छल्ली कर देता है। हालांकि दोस्तों उस वक्त वारदात पर एक और व्यक्ति का मौत हो जाता है और मौत होने के बाद गैंगस्टर जतिन और गैंगस्टर सतीश मेघवाल दोनों वहां से फरार हो जाता है। लेकिन बाद में राजस्थान पुलिस दोनों को अरेस्ट कर लेती है। दोनों को अरेस्ट करने के बाद अब राजस्थान पुलिस दोनों के परिवारों के पास पहुंचती है और दोस्तों जैसे ही गैंगस्टर सतीश मेघवाल के परिवार के पास सबसे पहले राजस्थान पुलिस पहुंचती है तो उनकी माताजी से मुलाकात होता है राजस्थान पुलिस का। तो राजस्थान पुलिस के तमाम पुलिसकर्मी जो कि उनके माताजी से सवाल करते हैं कि क्या आपका बेटा आपराधिक गतिविधि को अंजाम देने वालों में से था, तो उसकी माता कहती है कि मुझे तो भरोसा ही नहीं होता है कि मेरा बेटा जो कि कभी भी इस तरह का हरकत कर सकता है, लेकिन हाँ यदि मेरे बेटे ने डबल मर्डर करा है तो मेरे बेटे को सजा मिलना चाहिए। अब दोस्तों उसके बाद गैंगस्टर जतिन के घर पर राजस्थान पुलिस पहुंचती है। राजस्थान पुलिस जतिन के घर पर पहुंचने के बाद उनके माताजी से सवाल करती है कि क्या आपका बेटा जो कि एक अपराधी था, तो जतिन की माताजी कहती है कि मेरा बेटा जो कि कभी भी आपराधिक गतिविधियों को अंजाम देने वालों में से नहीं था। और जतिन के पिताजी से भी सवाल करा जाता है तो जतिन के पिताजी कहते हैं कि मैं अपने बेटे को एक बड़ा पहलवान बनाना चाहता था, मैं चाहता था कि मेरा बेटा जो कि पहलवानी करके अच्छा खासा कमाए, लेकिन मुझे क्या पता कि मेरा बेटा जो कि अपराधी बन जाएगा। हालांकि जतिन के पिताजी कहते हैं कि मेरा बेटा यदि अपराध करा है तो उसे कड़ी से कड़ी सजा मिलनी चाहिए। तो दोस्तों इस वीडियो के माध्यम से मैंने आपको बताया आखिरकार किस तरीके से गैंगस्टर जतिन और गैंगस्टर सतीश मेघवाल को अरेस्ट करा गया है। गैंगस्टर जतिन और सतीश के बारे में बताया जाता है दोनों पिछले कई वर्षों से एक अच्छा दोस्त था और दोस्ती में ही दोनों जो कि आपराधिक काम करना शुरू कर दिया। हालांकि दोस्तों इस वीडियो के माध्यम से आपको मैं एक बात बताना चाहता हूं, कभी भी ऐसे व्यक्ति से दोस्ती ना करें जिन व्यक्तियों की वजह से आप गलत बन जाओ, या फिर कभी भी ऐसे व्यक्तियों से दोस्ती ना करें जिनके वजह से आपका जिंदगी जहन्नुम बन सकता है। यदि सतीश और गैंगस्टर जतिन ने इस तरह का दोस्ती ना करा होता तो शायद आज दोनों जो कि आपराधिक काम नहीं कर रहा होता। साथ ही साथ दोस्तों कभी भी लोभ नहीं करना चाहिए, आप जितना कमाते हो उतना में ही संतुष्ट रहो। अब देखो ज्यादा कमाने की लालच में दोनों जो कि अब जेल जा चुका है। हालांकि राजस्थान पुलिस गैंगस्टर जतिन और सतीश के अलावा दो और शूटरों को पकड़ना चाहती थी, लेकिन दोनों जो कि मौके पर से फरार हो गया। फिलहाल गैंगस्टर जतिन और गैंगस्टर सतीश जो कि गिरफ्तार हो चुका है और दोनों के ऊपर धारा 302 ठोका जाएगा। तो फिलहाल दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना और कमेंट में अपनी राय अवश्य लिखना। मिलता हूं अगले नई वीडियो में नई खबर के साथ। तब तक मस्त रहें, स्वस्थ रहें और कभी भी गलत काम ना करें।